लोगों को नाभि पे जो तेल डालने का फ़ायदा है उस फ़ायदे को आप लोग को बताने वाला हूँ और इतना गजब लाजवाब फ़ायदा आपको मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। सिर्फ नाभि में तेल डालने से इतना अधिक फ़ायदा होगा कि आपको हैरान कर देगा यह तरीका। आप जानने के बाद रुक ही नहीं पाओगे, तुरंत आज ही के आज ही, कल ही के कल ही, जब भी समय मिलेगा तुरंत आप अपने नाभि में तेल डालना शुरू कर दोगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए अगर नए देख रहे हो इस वीडियो को तो, क्योंकि आज मैं आप लोगों को नाभि पे तेल डालने के वह चमत्कारी फ़ायदे बताने वाला हूँ जिस फ़ायदे को बड़े-बड़े डॉक्टर नहीं दे सकते, आपका लाखों करोड़ों रुपया नहीं दे सकता, आपके धन संपत्ति वो सुख नहीं दे सकता जो सुख आज मैं इस वीडियो में इस तरीके को बता करके देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, नए हो चैनल में तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हम इसी तरह की बहुत ही इंटरेस्टिंग और सेहत से भरा जानकारी वीडियो में लाते रहते हैं जिसका फ़ायदा हर कोई लेना चाहता है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना समय गंवाए और आप लोग को बताते हैं नाभि में तेल डालने का तरीका और उसके फ़ायदे।
तो दोस्तों नाभि में तेल कैसे डालना है, कितना डालना है, ये तो बात की बात है। इसके जो फ़ायदे हैं उसे आप सबसे पहले जान लीजिए, क्योंकि नाभि में तेल डालने से जो फ़ायदा होता है ना, वह फ़ायदा किसी भी औषधि में नहीं होता है और हर एक औषधि से यह ज़्यादा असरदार होता है। तो नाभि में जैसे तेल डालोगे आप तो उसके फ़ायदे आपके जो शरीर के रूखापन है, सूखापन है, वह पूरा चिकना हो जाएगा, मतलब आपके शरीर में तेल की कमी पूर्ण हो जाएगी। और आपके नाभि जो जड़ है उस जड़ में यदि आप तेल डालते हो तो उससे आपकी जो होठों का फटने की समस्या ठीक हो जाएगी, आपकी आंतों में चिकनाहट आ जाएगी जिससे आपका पेट साफ होने लगेगा। और नाभि में जब तेल डलता है तो नाभि से पूरे शरीर की जो श्वसन क्रिया है, पाचन क्रिया है या मूत्र मार्ग है, मतलब शरीर के जितने भी कार्य करने की क्षमता है वह डबल हो जाती है। आप लोगों ने देखा होगा जब हम योगासन या प्राणायाम करते हैं तो लंबी सांस लेते हैं। डॉक्टर भी कहते हैं कि लंबा सांस भरो किसी भी हृदय धड़कन चेक करते समय। तो लंबा सांस लेते समय हमारा जो श्वसन क्रिया है वह सीधा श्वास नाभि तक जाता है, यानी जड़ तक पहुंचता है। और जो भी चीज़ जड़ तक पहुंचता है तो जड़ उसका फ़ायदा शरीर को पहुंचाने लगता है। तो इसी तरह से अगर प्राणायाम से हवा नाभि तक जा रहा है तो वह हमारे पूरे शरीर में पंपिंग क्रिया की द्वारा रक्त संचार तेज करता है और स्फूर्ति बढ़ा देता है। उसी तरह से अगर नाभि में भी तेल डालते हो तो डायरेक्ट नाभि में तेल जाने से वह पूरे शरीर में उस तेल की जो ताकत है उसे पहुँचा देता है पूरे शरीर में। इससे आपके शरीर की जो घुटनों का चिकनाहट है पूरा हो जाता है, मतलब घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। आपकी छोटी आंत बड़ी आंत में चिकनाई आ जाने की वजह से वहाँ कब्जियत नहीं होती है, कब्ज गैस नहीं बनता और आपके मस्तिष्क की जो कार्य क्षमता है वह भी बढ़ जाती है। आपका दिल, दिमाग, गुर्दा, किडनी, लीवर हर एक चीज़ और इतना अच्छा कार्य करता है कि आपका शरीर पूरा एनर्जी से, स्फूर्ति से 24 घंटे भरा रहेगा। क्या करने से? सिर्फ दो बूंद नाभि पे तेल डालने से आपके रोए रोए में तेल पहुँच जाएगा, आपके अंग अंग में जवानी आ जाएगी, आपकी कार्य क्षमता बढ़ जाएगी। किसी भी प्रकार से जो कार्य करते हो उसमें उदासीपन रहता है, वह उदासीपन खत्म हो जाएगी। चिंता, शोक, दुख, दर्द सब भूल जाओगे और दिन रात एनर्जी से भरे रहोगे, क्योंकि आपने जड़ में तेल डाल रहे हो, जड़ में औषधि डाल रहे हो, जड़ में ताकत एनर्जी डाल रहे हो। जिसकी नसों में किसी भी प्रकार की कमजोरी रहती है वह कमजोरी डायरेक्ट नाभि में तेल डालने से ठीक हो जाती है। मान लो अगर आप किसी भी अंग को खराब कर चुके हो, वहाँ पे शिथिल है, लटका हुआ मुर्दा पड़ा है, तो उस अंग को मालिश करते हो आप। लेकिन अगर आप नाभि पे तेल डालते हो प्रतिदिन तो उस अंग में जब तेल जाएगा तो अंदर से उसमें जान आएगा। नाभि के माध्यम से, जड़ के माध्यम से उस अंग में तेल जाएगा और अंदर से मजबूती आएगा, तब आपका बाहरी मालिश बहुत ही ज़बरदस्त असर दिखाएगा। तो फिर कैसा नहीं होगा फ़ायदा, आप लोग सोचकर देखिए। एक सौ एक परसेंट होगा। जो भी नाभि में तेल लगाएगा किसी भी परेशानी से बच जाएगा और हमेशा जवान की तरह स्फूर्तिवान रहेगा, बच्चों की तरह उछाले मारता रहेगा। बुढ़ापे में भी कमर, कंधा, घुटनों में दर्द नहीं होगा। आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे समय के पहले, आपके दांत कभी कमज़ोर नहीं होंगे, आपके हाथों की चमड़ी कभी नहीं सूखेगी, आपके चेहरे में बुढ़ापा दिखेगा ही नहीं, आपके चेहरे में चिकनाहट, रौनक और जवानी ताजगी भरी रहेगी। लेकिन आपको बस यही काम करना है, सोते समय रात को, मैं आपको बता देता हूँ नाभि में तेल डालने का समय। सोते समय रात को नाभि में दो बूंद सरसों का शुद्ध तेल डालना है और सो जाना है। बस ये काम प्रतिदिन आपको करना है। इससे आपको इतनी अच्छी सुबह उठते साथ एनर्जी फील होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। बस आप ये काम करना शुरू कर दीजिए और देखिए चमत्कार कुछ ही दिनों में आपके शरीर में कैसा बदलाव होने लगता है। तो दोस्तों, ये रहा नाभि में तेल डालने के फ़ायदे। आपको नाभि में तेल डालने से पूरे शरीर में एनर्जी भर जाता है और शरीर की एक प्रकार से शुद्धि हो जाती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए।